हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका भाषा भारती लेके आए हैं, जो कक्षा आठवीं के लिए। और इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा वर्ष 2023-24 के लिए बनाया गया है। और आज हम आपके लिए कौन सा पाठ लेके आए हैं, इस वीडियो के माध्यम से आपको कौन सा पाठ के प्रश्न उत्तर बताएंगे। पाठ उन्नीस। किस पाठ के बताएंगे? पाठ उन्नीस। पाठ उन्नीस में क्या है देखते हैं। पाठ उन्नीस में क्या है, चलिए पाठ उन्नीस में क्या दिया हुआ है, बहादुर बेटा। पाठ उन्नीस क्या है आपका, बहादुर बेटा। तो जो बहादुर बेटा पाठ है, इस पाठ के हम प्रश्न के उत्तर समझेंगे और लिखेंगे। लेकिन इस पाठ के प्रश्नों के उत्तर समझने से पहले आपको पूर्व तैयारी एवं निर्देश दिए, इन्हें देख लीजिए क्या दिया है पूर्व तैयारी और निर्देश में। शिक्षक द्वारा छात्रों को एकांकी विधा के बारे में बताएं व चर्चा करें। इसके बाद एकांकी को कहानी के रूप में छात्रों को सुनाएं। क्या कहा है इसमें, शिक्षक द्वारा, जो आपको शिक्षक पढ़ाते हैं उनके द्वारा जो छात्र हैं, छात्रों को क्या करना है, छात्रों को एकांकी विधा के बारे में बताएं व चर्चा करें। इसके बाद एकांकी को कहानी के रूप में छात्रों को सुनाएं। पात्र परिचय के बाद बच्चों को पात्र बनाकर उनकी भाषा में संवाद के माध्यम से एकांकी का प्रस्तुतिकरण कराएं। फिर नेक्स्ट है, पाठ में आए कठिन शब्दों का अर्थ बताते हुए उनका वाक्य प्रयोग कराकर अभ्यास कराएं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चों में समाज सेवा की भावना पैदा करने हेतु अन्य छोटी कथाएं कक्षा में सुनाएं। पाठ में आए शब्दों से जैसे अनुस्वार, अनुनासिक, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची तथा तत्सम शब्दों का अभ्यास कराएं। शारीरिक अंगों पर आधारित मुहावरों का अर्थ तथा वाक्य प्रयोग कर अभ्यास कराएं। ये पूर्व तैयारी कर लीजिए इस पाठ के प्रश्नों को हल करने से पहले। इस पूर्व तैयारी में आपको पाठ उन्नीस जो दिया बहादुर बेटा, उसको पूरा पढ़ना पड़ेगा। पढ़ने के बाद ही आप जो आपके प्रश्न दिए हैं, जैसे बहुविकल्पी प्रश्न है, लघुत्तरीय प्रश्न है, इन प्रश्नों के उत्तर दे पाएंगे। चलिए देखते हैं बहुविकल्पी प्रश्न, सही उत्तर छांट कर लिखिए। प्रश्न नंबर एक, बहादुर बेटा पाठ की विधा है। ए नंबर कहानी, बी नंबर निबंध, सी नंबर संस्मरण और डी नंबर एकांकी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका डी नंबर एकांकी। बहादुर बेटा पाठ की विधा क्या है? तो एकांकी है। नेक्स्ट प्रश्न है, हे भगवान वाक्यांश में विराम चिन्ह लगेगा। ए नंबर प्रश्नवाचक, बी नंबर पूर्ण विराम, सी नंबर विस्मयबोधक और डी नंबर योजक चिन्ह। तो हे भगवान वाक्यांश में विराम चिन्ह कौन सा लगेगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर विस्मयबोधक। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, मधुर नामक पात्र संदीप को की कौन थी? जो मधुर नामक पात्र संदीप की कौन थी? चार ऑप्शन है, ए नंबर मित्र, बी नंबर माँ, सी नंबर बहन और डी नंबर डॉक्टर। तो आपका सही आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर बहन। नेक्स्ट प्रश्न है, लोगों को बाढ़ से बचाते समय डूबते डूबते कौन बचा? प्रश्न क्या है, लोगों को बाढ़ से बचाते समय डूबते डूबते कौन बचा? A number Sandeep, B number Kuldeep, C number Madhur और डी नंबर संदीप की माँ। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर संदीप। इस प्रकार आपके चार प्रश्न कंप्लीट हुए। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच में क्या है? मैं रेड क्रॉस की सदस्या हूँ, वाक्य में कौन सा लिंग है? तो देखिए यहाँ पे सदस्या हूँ तो वाक्य में कौन सा लिंग आएगा? तो उत्तर में बता देंगे वाक्य में स्त्रीलिंग है। इसमें कौन सा लिंग है? स्त्रीलिंग। नेक्स्ट प्रश्न है, नदी के दो पर्यायवाची लिखिए। नदी के दो पर्यायवाची क्या हो जाएंगे? एक हो गया सरिता और दूसरी तटिनी। ये क्या हो गया? नदी के दो पर्यायवाची। नेक्स्ट प्रश्न है, रेड क्रॉस के सदस्यों को कैसे पहचाना जा सकता है? उत्तर देखिए इसका, रेड क्रॉस के सदस्यों को उनकी ड्रेस तथा उनके लाल क्रॉस के निशान से पहचाना जा सकता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर सात का उत्तर भी कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर आठ, सहयोग शब्द का वाक्य में प्रयोग कर लिखिए। देखिए यहाँ जो सहयोग शब्द दिया है इसका आपको वाक्य में प्रयोग करके लिखना है, आप अपने आधार पर भी लिख सकते हैं। जैसे मैंने क्या लिखा, हमें बाढ़ पीड़ितों के लिए सहयोग करना चाहिए। आप लिख सकते हो हमें अपने दोस्तों को के साथ सहयोग करना चाहिए या हमें अपने मित्रों का सहयोग करना चाहिए। इस प्रकार से आप अपने मन से भी वाक्य बना सकते हैं। आपका प्रश्न नंबर आठ कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ क्या कह रहा है? माँ ने संदीप की तारीफ क्या कहकर की? उत्तर देखिए, माँ संदीप के बारे में कहती है कि मुझे खुशी है कि वह ऐसा है, बिल्कुल अपने पिता पर गया है, जिंदगी भर वह भी यही करते रहे, कभी चैन से नहीं बैठे। तो माँ ने संदीप की तारीफ में यही चीज़ कहा था। आप किस कैसे मालूम हुआ? ये पाठ के आधार पे आप पाठ में इस प्रश्न को पढ़ सकते हैं और उसका उत्तर दे सकते हैं। प्रश्न नंबर दस देखिए, मैं नदी के पास क्यों जाऊंगा, वह तो खुद ही हमारे पास आ गई, इसका आशय लिखिए। देखिए यहाँ पे उत्तर क्या है इसका, ज इस पाठ में ये बात उसकी माँ किससे कहती है? कुलदीप से कहती है। माँ किससे कहती है? कुलदीप से कहती है कि नदी के पास मत जाना। तो कुलदीप क्या कहता है? मैं नदी के पास क्यों जाऊं, वह खुद ही हमारे पास आ रही है। क्यों ऐसा बोला उसने? इसलिए बोला क्योंकि उस टाइम बाढ़ अत्यधिक आई थी और बाढ़ का जो पानी था वह सभी के घरों के पास आ रहा था, इसलिए नद-, कुलदीप ने क्या कहा, नदी तो मेरे हमारे पास ही आ रही है, मैं नदी के पास क्यों जाऊंगा। देखिए उत्तर कैसे लिखेंगे आप इसका। जब कुलदीप की माँ उसे समझाते हुए कहती है कि बेटा तू भी जा, लेकिन एक बात का ध्यान रखना, नदी के पास मत जाना। तब कुलदीप कहता है कि मैं नदी के पास क्यों जाऊंगा, वह तो खुद हमारे पास आ गई, अर्थात बाढ़ का पानी उनके घर तक आ गया है। इस प्रकार आप प्रश्न नंबर दस का उत्तर लिख सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर ग्यारह, बाढ़ पीड़ितों के लिए मधुर ने क्या करने की ठानी? उत्तर देखिए, ये मधुर कौन थी? कुलदीप और संदीप की बहन थी। और मधुर ने बाढ़ पीड़ितों के लिए क्या करने की ठानी? तो उत्तर बता देंगे, बाढ़ पीड़ितों के लिए मधुर ने घर घर से अनाज और धन इकट्ठा करने की ठानी।
आपका प्रश्न नंबर ग्यारह का उत्तर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है आप प्रश्न नंबर बारह, बाढ़ के अलावा किन्हीं तीन प्राकृतिक आपदाओं के नाम लिखिए। तो उत्तर में बता देंगे बाढ़ के अलावा तीन प्राकृतिक आपदाओं के नाम क्या क्या हैं। नंबर एक भूकंप, नंबर दो ज्वालामुखी, नंबर तीन आंधी तूफान। ये क्या है? तीन प्राकृतिक आपदाएं जो प्रकृति के द्वारा जो आपदाएं होती हैं उन्हें प्राकृतिक आपदा कहते हैं, जैसे बाढ़, भूकंप, ज्वालामुखी, आंधी तूफान। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तेरह और दीर्घोत्तरी प्रश्न है, बाढ़ पीड़ितों की कोई पांच समस्याएं लिखिए। उत्तर में देखिए, बाढ़ पीड़ितों की पांच समस्या निम्न है। नंबर एक, रोटी, कपड़ा और मकान बाढ़ पीड़ितों की प्रमुख समस्या है। देखिए, जब बाढ़ आ जाएगी तो बाढ़ पीड़ितों को क्या, किस चीज़ की आवश्यकता होगी? रोटी, कपड़ा और मकान की होगी। फिर दूसरा, बाढ़ के कारण फसल का विनाश और पशुधन की हानि होती है। यदि बाढ़ आ जाती है तो हमारे सामने क्या समस्या आएगी? जो हमारी फसल है उसका विनाश हो जाएगा और पशुधन की हानि होगी। तीसरा पॉइंट देखिए, अनेक प्रकार की बीमारियों की समस्या उत्पन्न होती हैं। जब बाढ़ अत्यधिक आ जाती है तो हमारे सामने अनेक प्रकार की बीमारियों की समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। बाढ़ पीड़ितों के घर में बिजली पानी की समस्या रहती है। फिर अगला पॉइंट है, बाढ़ पीड़ितों को आवागमन की समस्या का सामना करना पड़ता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चौदह, बाढ़ से बचने के लिए आप अन्य स्थान पर जा रहे हैं तो अपने साथ क्या-क्या लेकर जाएंगे? उत्तर देखिए, बाढ़ से बचने के लिए अन्य स्थान पर जाते समय मैं ज़रूरी और हल्का सामान अपने साथ लेकर जाऊंगा, जैसे पैसा, टार्च, माचिस, दवाइयाँ, खाने पीने का सामान, कपड़े आदि। आप भी बता सकते हैं अपने आधार पर इसका उत्तर कि बाढ़ से बचने के लिए, बाढ़ से बचने के लिए आप अन्य स्थान पर जा रहे हैं तो अपने साथ क्या-क्या लेके जाएंगे। जो इसके अलावा आप भी लिख सकते हैं इस प्रश्न का उत्तर। इस प्रकार बच्चों आपका प्रश्न नंबर चौदह समाप्त होता है और इस प्रश्न के साथ ही आपका पाठ, कौन सा पाठ था आपका? पाठ उन्नीस बहादुर बेटा से संबंधित जो प्रश्न आपकी इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका में दिए गए हैं उन प्रश्नों के उत्तर आपको बताएं। यदि उन प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।